हेलो एवरीवन वेलकम बैक तो माई यूट्यूब चैनल आज हम करेंगे क्लास 11 की स्टैटिक्स बुक का चैप्टर मेजर ऑफ सेंटर डेडंसी का एक इंपोर्टेंट कोशन यह कोशन आपका कोशन नंबर सिक्स होगा मीडियन और मोड जैप्टर का कोशन मैंने ओल्रेडी न मचने तो इस तरीके से टेबल बनाएंगे number of person in house, number of houses और community frequency तो यह number of person in house यह आपके पास 1 to 10 है number of houses आपके पास given है 26, 113 से लेके 4 तक और community frequency आपको calculate करना है तो community frequency किस तरीके से calculate करेंगे 26 है तो 26 पहरे लिखिएगा फिर 113 प्लस करेंगे तो यह आपको 139 आएगा जैन आपको 120 प्लस करना है तो 259 आएगा इस तरीके से आपको solve करना है last में आपके पास 500 आएगा और कोशन में आप देखेंगे तो यहां पर number of person number of houses जो आपके पास गिवन है वो भी 500 है तो इस तरीके से आपना पता कर सकते हैं अगर आपके last value 500 नहीं है मतलब ही जितना आपकी portion में गिवन है इसका मतलब कि आपने addition में कहीं ना कहीं कोई गल्दी करी है इसके बाद करेंगे तो frequency का total total कितना है 500 है frequency का हमारा total कितना है 500 है अब आपको solve करना ह मेडियन का formula आपको मेडियन का formula calculate करना जो कि है n plus 1 upon me 2 यहां पर हमने n plus 1 क्यों लिया क्योंकि discrete data given है जिस reason से हमने आप 1 plus 1 n plus 1 लिया है अब n की जगह पर आपको 500 लिपना है तो 500 plus 1 upon me 2 करेंगे तो यह 5001 upon me 2 होगा divide करके आपके पास जो आएगा size of 250.5 आएगा अब आपको प पता चलेगा 259 की के नियर है और तो हमारा इसका मतलब जो median होगा वो इसका इसके number of houses in a person में जो आपको दिक्राए 3 यह हमारा median होगा जस्ट आपको जो community frequency होती है उसके front वाला हमारा क्या होता है median होता है तो इस question में median है हमारा 3 यह हमें इस question में पता करना था आज के लिए 9 I hope you like this video if you like this video please do subscribe this channel thanks for watching